दोस्तों, Shehnaaz Gill से जुड़ी बड़ी खबर सामने आ रही है, लेटेस्ट अपडेट सामने निकल कर आई है, जिसे सुनकर आप भी भावुक हो उठेंगे। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि Shehnaaz Gill का पूरा का पूरा परिवार, शहनाज के मम्मी पापा और भाई सारे Siddharth Shukla की रस्म क्रिया में शामिल होने के लिए mumbai आए थे punjab से। जी हाँ, और शहनाज की हालत को देखकर उनकी मम्मी भी बहुत ज़्यादा घबरा गई थी। यहाँ तक कि रुबीना दिलेक और अभिनव शुक्ला जब मिलने गए शहनाज से और शहनाज की मम्मी से मिलकर आए हैं, क्योंकि शहनाज इस वक्त Siddharth Shukla के ही घर हैं। जब से Siddharth Shukla सबको अलविदा कह गए हैं तब से शहनाज सिद्धार्थ के घर ही रह रही हैं और वहाँ पर अलग-अलग सेलिब्रिटीज़ रोज़ जिसको जिस वक्त टाइम मिलता है सभी जाते हैं मिलने के लिए बारी-बारी से सिद्धार्थ के घर शहनाज से और रीटा माँ से मिलने के लिए। और वहाँ पे जब शहनाज से मिलने के लिए अभिनव और रुबीना दिलेक गई तो उन्होंने शहनाज की माता जी से भी मुलाकात की और शहनाज की माता जी भी शहनाज की हालत को देखकर इस वक्त बहुत ज़्यादा दुखी हैं। दोस्तों, बहुत बड़ा डिसीजन लिया है शहनाज के परिवार ने शहनाज को लेकर, और माँ रीटा शुक्ला ने भी बहुत बड़ा डिसीजन ले लिया है Shehnaaz Gill के प्रति सिद्धार्थ की जाने के बाद। जैसा कि आप सब जानते हैं, सिद्धार्थ पहले सारे डिसीजंस लिया करते थे शहनाज के, और अब शहनाज को खुद ही सारे डिसीजंस लेने हैं या फिर उनकी फैमिली को लेने हैं शहनाज को लेकर। ऐसे में बहुत बड़ा डिसीजन सामने निकल कर आया है जो कि शहनाज के परिवार ने शहनाज को लेकर लिया है और माता रीटा शुक्ला ने भी इसमें अपनी हामी भर दी है। दोस्तों, आपको बता दें, Shehnaaz Gill रोते रोते अपनी माता जी से बोली कि माँ, मेरा तो सब कुछ लुट गया, अब मैं किसके सहारे रहूंगी। इस पर शहनाज की माँ भी काफ़ी भावुक हो गई और शहनाज के ये हालत देखकर घबरा से गए हैं सारे के सारे परिवार। इतना ही नहीं दोस्तों, शहबाज ने मम्मी पापा को शहनाज को लेकर एक एक बात से अवगत करवाया। शहनाज के मम्मी पापा ने शुक्ला परिवार के भी एक एक सदस्य से मुलाकात की और उनका हालचाल जाना। कुल मिलाकर पूरे परिवार का माहौल काफ़ी गमगीन था और हर आंख में नम। वहीं सिद्धार्थ की आत्मा की शांति के लिए स्पेशल पूजा रखवाई गई ब्रह्म कुमारी की तरफ से। जैसा कि सिद्धार्थ का पूरा परिवार ब्रह्म कुमारी के रीति रिवाजों को, रिचुअल्स को मानते हैं और उसी रिचुअल्स के अकॉर्डिंग संस्कार भी करवाया गया था Siddharth Shukla जी का, और अब उसी के अकॉर्डिंग उन्होंने सिद्धार्थ की आत्मा की शांति के लिए पूजा भी रखवाई। और इस पूजा में आपको बता दें करीबी दोस्त, रिश्तेदार सभी शामिल हुए थे। वहाँ शहनाज की फैमिली भी शामिल हुई और शहनाज की हालत क्या है ये सब तो आप जानते ही हैं। शहनाज का इस टाइम सिर्फ और सिर्फ रो रो कर बुरा हाल हो रहा है। सिद्धार्थ ही सिद्धार्थ रटती जा रही हैं वो, और कुछ भी उनके मुंह से दूसरा शब्द नहीं निकल रहा है।
आपको बता दें दोस्तों, शहनाज को लेकर बहुत बड़ा डिसीजन ले लिया गया है उनकी हालत को देखते हुए। आपको बता दें, माँ Rita Shukla time to time Shehnaaz को तो संभाल ही रही हैं, लेकिन उनका भी ये मानना है और शहनाज के मम्मी पापा का भी यही मानना है कि शहनाज को अभी कुछ दिन के लिए punjab चले जाना चाहिए ताकि वो इस माहौल से थोड़ा दूर रहेंगी तो वहाँ पे जाके थोड़ा सा सिद्धार्थ को अपने दिमाग से निकाल सके या फिर इस गमगीन माहौल से वो निकल सके और अपने आप को संभाल सके, इसलिए उनका punjab जाना भी सही रहेगा। रीटा माँ दूसरी तरफ ये भी चाहती हैं कि शहनाज उसी ताकत और जोश के साथ खड़ी होए और बॉलीवुड इंडस्ट्री में अपना कैरियर की शुरुआत करे, जैसा कि सिद्धार्थ का सपना था, सपना पूरा करे। शहनाज इस गम से निकलकर जिस तरह से स्ट्रांगली सब कुछ रीटा माँ हैंडल कर रही हैं, उसी तरह से शहनाज भी रीटा माँ के नक्शे कदम पर चलते हुए स्ट्रांगली सारी चीज़ों को हैंडल करना शुरू कर दे। लेकिन दोस्तों, अभी शहनाज के लिए ये सब करना इतना आसान नहीं है, क्योंकि उन्हें इस गम से निकलने में अभी सालों लग जाएंगे। लेकिन रीटा माँ टाइम टू टाइम मोटिवेट कर रही हैं शहनाज को और पूरा टाइम दे रही हैं, पूरी प्रोटेक्ट कर रही हैं शहनाज की, ताकि वो जल्द ही इस गम के माहौल से निकल कर और सच्चाई को एक्सेप्ट कर ले, फिर से उसी जोश और रुतबे के साथ अपने काम पे लग जाएं और सिद्धार्थ के सपनों को पूरा करें, ऐसा रीटा माँ का मानना है। इस तरह से रीटा माँ टाइम टू टाइम शहनाज को मोटिवेट कर रही हैं, सच्चाई को एक्सेप्ट करने के लिए कह रही हैं। लेकिन शहनाज है कि उनके दिमाग से अभी सिद्धार्थ नहीं निकल रहे हैं और शहनाज की फैमिली चाहती है कि वो उनके साथ punjab थोड़े टाइम के लिए चल लें ताकि थोड़ा माहौल चेंज हो जाए शहनाज के लिए। खैर दोस्तों, ये रीटा माँ और शहनाज के मम्मी पापा का कहना है, लेकिन अभी फाइनल डिसीज़न जो है वो शहनाज खुद से ही लेंगी। जो भी डिसीज़न होगा शहनाज का, जो भी कहना होगा वो खुद से लेंगी कि उन्हें punjab जाना है या mumbai रहना है या फिर अपने कैरियर को आगे बढ़ाना है उसी जोश और ताकत के साथ। वेल, दोस्तों, आप अपनी राय विचार शहनाज से जुड़ी ज़रूर लिखिएगा कि उन्हें punjab जाना चाहिए इस गम को भुलाने के लिए या माहौल चेंज करने के लिए, या फिर उन्हें mumbai में ही रहकर सिद्धार्थ के सपनों को पूरा करने के लिए काम शुरू कर देना चाहिए। जो भी आपके विचार हों ज़रूर लिखकर बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आप लोग क्या चाहते हैं, आप लोगों के क्या विचार हैं। साथ ही साथ हर लेटेस्ट खबर के लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा, साथ वाला बेल नोटिफिकेशन ऑल पे ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हर लेटेस्ट खबर की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंच सके। मैं पूजा फिर से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में लेटेस्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए bye bye and thank you for supporting us.